नमस्कार हलचल में आपका स्वागत हैं सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हलचल पर गुराया के नैशनल हाईवे पर स्थित न्यू मार्किट में एक व्यक्तिकार शव मिलने से फैली संसनी पुलेस जाच में जुटी अमरित्सर की जगदंबे कॉलोनी में एक नौजवान के घर के बाहर दो युपकों ने चलाई गोलिया नौजवान गोली लगने से हुआ घायल कचे अध्यापक यूनियन की ओड से उन्हें पक्का किये जाने पर शुक्राना हेतू शिरी गुरु ग्रंथ साहिब जी के पाठ के डाले गए भोग वितमंत्री हरपाल चिम्मा ने विशेश तोर परकी शिरकत और अब हल चल विस्तार से गोराया की नैशनल हाईवे पर स्थित न्यो मार्किट में उस्समय संसनी फैल गई जब संदेख्ध परिस्थितियों में एक व्यक्ती की मौत हो जाने की सूचना मिली पिलहाल मृतक व्यक्ती की पहचान नहीं हो पाई है वहीं घटना की सूचना मिलते ही थानी पुलिस अधिकारी मौके पर पहुँच गए और शब को कबजे में लेकर सिविल अस्पताल फिलोर में पहुँचाया इस संबंद में जानकारी देते हुए सब इंस्पेक्टर जगदीश राज ने बताया कि पुलिस ने मृतक व्यक्ती के पास से एक चाकू भी बरामत किया है उन्होंने बताया कि मृतक व्यक्ती की छाती पर हुए घाव देख कर लग रहा है कि इस व्यक्ती की चाकू मारने स जान गई है और इसकी उम्र लगभग 35 साल लग रही है और देखने में ये प्रवासी मजदूर लग रहा है फिलाल पुलिस की ओर से उसकी देह को पैचान के लिए 72 घंटे के लिए सिविल अस्पताल के शवग्रिही में रखवा दिया गया है और मामला डर्ज कर आगे की कारे की जा रही है जालंधर से पंकज शर्मा की रिपोर्ट कि अगया है जिएख़वार कर दो दो कि अगया है जागदम्बे को लॉनी में विक्रम शर्मा अधिश्क्राविक्रावण उर्फ बबलू नामक नौजवान के घर के बाहर दो युवकों द्वारा गोलियां चलाई गई जिसमें एक गोली विक्रम की टांग में लगी और उसे घायल अवस्था में अस्पताल में भरती करवाया गया है वहीं घटना की सूचना मिलते ही पुलिस अधिकारी मौके पर पहुँच गए इस मौके पर पुलिस जाच अधिकारी ने बताया कि बबलू शर्मा के घर के बाहर दो नौजवान CCTV कैमरों में भी कैद हुए हैं जिनकी ओर से गोलियां चलाई गई पेडित की माता के मुताबिक उसका बेटा सुभा से शाम तक काम पर रहता है और उसकी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है जब वो रात को घर आया तो पीछे आये दो नौजवानों ने उनके घर के बाहर गोलियां चला दी वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने तीन खोल बरामक दिये हैं फिलाल पुलिस मामले की जांच कर रही है अमरिज सर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट तो जान इतो पजे पतले पतले गे अवथे मोटर सैकल जालू कि अच्छी प्राणी ताटे लिए शाडी प्राणी ज़ीटे बेटे को बेटा सब्सेरे निकल दा रात काम उता हुँँदा तो जिन्ना जाना गोली हो और पता केड़े हैं ना मिनूनी पता केड़े हैं जैम महांग जादी जाए ते मारवने लेटे मस्तेया मार केना मारत हैं तो प्राणी को कि मांग करता है हुआ है पुलीससराय नहीं आयो फुलीसपसर है तर मैन गरिभनी मेरा बंदा मेरा सेतनी है का में बड़नी कि तर इक प्राणी जाने बचाई जए खे लोगी लाटाच लग कि यह कर देंगे गारिया है कि यह जब कर दोज जग दंबा करो निए जो अ को सामने आये जब के यह दोटका दे घया हुस्पिटल एक तुनस लिए तुनस मोपिडों तेन खूब ले लेगा पाकीनवी अशिकेशन का रहे हैं जो भी काल सामने आएगी वतान सिया गीति दीए करीब कच्चे अध्यापकों को पक्का किये जाने की खुशी में अध्यापकों ने गुरुद्वारा बाबा बेर सियाना साहिब में शिरी गुरुगरंत साहिब जी के अखंड पाठ के भोग डाले इस मौके पर वितमंत्री हरपाल सिंग चिम्मा विशेश तौर पर शामिल हुए इस तोरान कच्चे अध्यापक यूनियन के जिल पाई वाली सरकार ने अध्यापकों पर कोई एहसान नहीं किया ये लंबे समय से संघर्ष कर रहे अध्यापकों की मेहनत का नतीजा है जिन्हें पक्का किया गया है इस मौके पर जिलायोजना बोर्ड के चेर्मेन गुर्मेल सिंग इंप्रूब्मेंट ट्रस्ट संगरूर क के चेर्मेन पीतू चाहण रविंदर मान स्त्रीविंग की राजयनेता जस्वीर कौर शेरगिल वितमंत्री के ओस्दी तपिंदर सिंग सोही भी मौजूद रहे संगरूर से हलचल के लिए जस्वीर मान की रिपोर्ट हां जी मेरा नाम हर्विंदर सिंग जिला परदान संगरूर जी पहला हुन तक पाजी सनु कच्चे दया पक्क है जांदा सी गई बखभख कैटागरियां दे विच्चे सी शामलती गई पांज कैटागरियां थी गया पर हुन जी असी सनु आम आदमी पार्टी ने रेगुल मेंबर किता पके दया पकिता ते वह हुआ है जी बारा हजार साथ सो दे करीब जड़े मेंबर पके होई नहीं ते जड़े बहुत ताइम तो थारा थारा साला तो पच्चे सी गई अज जासी जी सब तो बड़ा सो कराना ता महराज दा किता इस रूगुल गुरांट साहिव पच्चे में आजमा दी ने इस कम नुखन तक चेर मैं जा कमेटिया रहिया पर एप पहले चेर मैं ने जिनना ने क्यों पमेटिया बनके कम नुख पूरा किता ते सानु रेगुलर करने विचे ना बहुत बड़ा जोग दान करने विचे मंत्री चाहब अरपाल चिंग मांत्री पॉंचे आपने आम आदमी पार्टी दे सिनीरागू पहुंचे जिते माता जी ने पहुंचना सीक आपने मुख मंत्री साहब यह ज्रूरा जिर्यमेकर नहीं पहुंच सके कोना जैदा बनार्ण सा फ्रेड लें नियुन सязँप्ता हुंची नहीं बस तरश नहीं दो ना वाद़ी करना सी कित्ती असी शेह आर लें दे सी और सानु तीक नहीं मिलें लागी सानु पहली दन्खारी बहुत जादा कुछी है बीकदों सानु मिलें अदो धी इक दे चाहिए से अंग अगा जी मेरे हस्पेंट नाला आई ने जी बच्चे दोनों क हो देख दे आ रहे हैं वे नादा कम कदों हूँ ते वी सानु पूरियां सूनता मिलने अंग अगी हों तक बच्चे तरसी ही रहे सी और सानु बहुत ज्यादा खुशी है साड़ी ठारा है अर अगा होई अगा होई यह अजी अन्ग उन्हों सी क्या भी साड़ाग गे भी र 15 साल तो कोई 20 साल तो सरदार पर गोहन सिंग मांजी दी घवाई सदका मांजो को मुक्रमांतरी साथ दिशार नर्देश देहेट मेरी घवाई ची कमेटी बनाई की सी असी उन्दों नों बिलकुल पके कीता गा बहुत लंबे अर्शे दी दिमार सी की आज सारे टीचर साहव पर आउनाले ने हमेशा ही साधी सोसाइटी दों अग्ये लिया के आगली काम करते हैं तो उन्हादा कच्छे होना माडी का सिसोर नों पके किता गया गा तो आउनाले समय भी जड़ा जड़ा भी कुछ बोर बाकी रहादा सी पूरा करांगे सो आज ज़दे आपकाने मान सर् सबादे लिएं वी काम हों देने सारे ऐसे कर देया गड़िया नारिया काम ने या कच्छे थोबहां नों अब पके करना ठीक करना फो सारे काम लगातार हर्का जड़ातार जारी कि जारी है जारी रहार पर नमीश दीति जड़िया ओले आधी ज़ब़े और सब्सम्स लेवल तक जान तक जान और पंजाब दा नाम जड़ा एशिया लाइवल देटे लंपक्स तोड सरकार देटन जारी ने कि सदार प्रगवान सिक्मान जीनियां अधायता ने गियां कि अच्छे स्टेडियम पंडा दे अंदर बहुत पंडा दे शहरां दे अंदर बहुत ही बच्यां नौजमाना जजवागा और स्टेडली यो अपदेली स्टेडली खिरिना चाहूं दे लेंगे तो नहीं कितने किते इंफ्रसक्चर दी यह काट हूं दियो वसी पूरा करने जो बर यह सकार दिन दिया नशे के खिलाफ जहां पंजाब पुलिस की ओर से अलग-अलग ओपरेशन चलाए जा रही हैं वहीं अमरित सर देहात पुलिस की ओर से माहल के गुरुद्वारा साहिब में गाउवासियों के साथ एक वीशेश बैठक की गई जिसमें उन्होंने नशे के खातमे के लिए के लिए तयार है पर कुछ पुलिस अधिकारी सूचना देने वाले का नंबर नशे के सौधागरों को देकर दुश्मनी डालते हैं और खुद नशे के सौधागरों से मिली भगत कर करोणों की प्रौपटी बनाए बैठे हैं उन्होंने कहा कि वे पुलिस की मदद करेंगे लेकिन अगर गाउवास्यों पर कोई समस्या बनती है तो वे पुलिस अधिकारियों के घर और दफ्तर का घेराव करेंगे अमरित सर्थे हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट जो नशाख हम करने हैं जदो पेंडवासी परशाशन दादे या बंदा नशाविये तो बाद ररना दुशनी पहाँ है कि पूर्चन मेरे करना बाते हैं दुशनी जलो हर बंदा एचीनों लेकर डर्दा या जान फेर प्रोटेक्शन दिती जावे भी जान दिती जाए पा क कि गॉल्च बॉल्कुल साच्चा जी बिलकुल साच्चा बांदी कारवाई रेग्वा कि पॉने जाए टिया फब्लिक रमा में किसे तरह नहीं को सपोर्ड नहीं कीती जाएगी जे कोई पिंडों साथ्टे ऑचन जान रोगा मैं उदे भी में खालाफ होंगा ओधे कार्दे मेरे जनाना इन्हें आपनिया नहीं करते हैं नशावेचते हैं जडे मनोधनी ताना गडियों नहीं नहीं कर दो प्लाड इसमाय। कि नहीं नहीं यहाज जिनना दाना नहीं कर दो आज कि जड़ा । हैं जारूर किती जाएवे जुरूर किती जाए जाए सट पर्सेंट किती जाए ञाख लात लग्या है आण पर लौत के नहीं wegg तो Sebrianno कश्ति अधीम यहाख। पुरी जड़ा को नशे वेजदा होदे खिलाव सकता सकत कारवाई करें पंजाब सुक्रकार दे जड़ा द्रेट सम् कल्प लियाव नशे न कदम का रिस बंदी पेंडवासियं दे से जोग लैंड वास्तिय से मीटिंग और गनाइज किती सी पेंडवासियं ने सान वड़े निगेस बानाल से जोग देंडवादा किता तानवाद करते हैं तान जो इस पेंडवासियों नशेदा खादमा किता है कि मुश्क्ला उनने क्या सी कई करी साथी पुलिश के लारे से भी आहीं दस देयां फुर्स फट दी नहीं है तैसी होना मिश्वासित वाया है कि कोई गल नहीं होगी कुछी सहनों गुप्ट तॉर्त इंफर्मेशन देओ असी उनना देज खलाब बंदी का लिए असी अपन अपना नंबर देता है कि गुप्त तॉर्त सब्सक्राइब करें बंदा इसको गतिवीदी करता है माननों कि आई प्रशाशनों के वह उत्तार होगा जाए यह से उन्हों दसमाय ते फिर उस्राइडी को उन्हों तुसी आपना नंबर दे रहे जाए कि लगता कि अनुसे इं अपने ही पर ना छोटे नो फड़ांगे उत्व एक अगे ऊना दे फारवर्ड ते जड़े बैकवर्ड लिंकर जते अधार तक अगे चलांगे वड़े मगरमा श्राइड नो भी पड़ांगे यह नहीं है नहीं दो ग्राम वाले फाड़कर दमर को उस्तर पंद करता है किसे किसे दाप पोईले आज नहीं किता जावेगा जाड़े डीजीपी साव लो शक्त हदायता में नशे दे सदा कर लूँ किसे भी कीमत मापने किता जावेगा ते उस दी हल्प करनमाले थे खलाब पनूनी कर रहे जाए जाए अपने ही फ्रेलू बंदा इस मामले तो पाया जा सरकार ने सब्सक्राइब किती भी जेड़े साड़े सोटे बच्चे आदी हो चुके या उन्होंनों एक मौका देके नशा सदाव के इंदर में सप्रेज के नशा सदाया जेगा जेड़े विच्चन वाले या उनना देखला आपसक्त कर रहे तो एन बी ए आई द्वारा वा अमंदीप कॉलेज ओफ नर्सिंग में अमंदीप अस्पताल के सैयोग से ये समागम करवाया जा रहा है ये समागम मेडिकल शिक्षा में उच्ष शिक्षा को उस्साहित करेगा और ये सालाना पुरुसकार की एक पेशकारी है जो स्वास्थे संभाल के एक शेत्र में उत्त कि एक श्वास्थे संभाल में शिक्षा देने में अपना योगदान डाला है अम्रिच सर से हल्चल के लिए सुनील खोसला की रिपूर्ट Yeah, my name is Dr. Alex Thomas. I am the founder and patron of the Association of National Board Acc terrific Institutions called ANBAI in short. ANBAI is now celebrating its 12th year of existence and primarily we have been created as a bridge between the hospitals which conduct these programmes and with the National Board of Examinations. and we have a very very strong and a very useful liaison with them we work together to ensure that the quality of postgraduate education through the national board is maintained and that there's a good relationship between all the stakeholders every year for the last 10 years we have been having an annual conclave where our representatives from all the states we have representatives in most of the states in the country who represent those hospitals which are doing the courses in those particular states so the representatives from those states come every year annually and i think the unique thing there is that every year that we have had these conclaves it was last year it was in coimbatore before that was in hyderabad earlier to that in delhi and then in bangalore so we actually have these meetings in rotation the important thing here is that every year without fail the president of the national board of examinations and the vice president who is also the executive director spend the whole day with us interact with the hospitals answer questions interact with the students and as i was saying earlier we have worked very closely with the national board ensured that the national board degrees have equivalence with the medical council of india degrees and more recently we have been able to ensure that the national board of examinations has maintained its autonomy and its independence a jadi slanna meeting saddi ho riya na association of national board accredited institutes dh institutes dhi a ik taran da get together hun da hai har state de representative da jedi ki national board nal accredited institutes hai onna de representative honna states toh ethe ondhe ne saadhe national board de president jade ne te otho de vice president jade ki executive director hundei ondhe ne ovity ondhe ne hovi ondhe so sabe chan undi ya har state the representative honna de nar jade hudsi problems undi ya ne saadhi islamah undi ya ne oxi up exchange kar de ya o sade experiences to theominion so beck de neki uno no education policies key changes limon the load he now sanu aupney ya further policies sare to de jade narki medical education which better in प्रोग्राम की पर आंगी करेंगे जी साथे पंजाब दे सेथ मंत्री डॉक्तर बलबीर सिंग जी अमधी पॉलेज ऑफ नर्सिंग जे ठुवाल वेचे होएगा ते साथे गेस्ट ऑफ अनर होनगे डॉक्र जेस्पाल सिंग संदू वाइस चांसलर गुर्णानक देव उनिव दोन्यों अपने थोट प्रोसेसेस शेर करंगे सारे जिनने सदे डेलिगेट सोनगे उनना देना उसतों बाद एक पैनल दिसक्शन होएगी जेस पैनल दिसक्शन चे सदियां जडियां एजुकेशन विदे पिटफॉल्स है न ओर डिसकास कीते जांगे एक इंटरक्टिव स प्रेशन होएगा between the national board officials and and by officials who represent awards who represent सारे accredited institutes plus education excellence awards दते जांगे उनना awards which teachers दे, best teachers award होनगे, outstanding youngsters दे awards होनगे and one nursing award will be there. तो एक डॉक्टर तनेजा ने इन दौरतों जिननानू lifetime achievement award देता जाएगा, तो एक औरेशन होएगी साधी annual oration, जेडी की डॉक्टर बिलाल, जेडी की chairman ने मनिपाल group of hospitals दे, ओर रिप्रेजेंट कर। कल conference वेरे आठ साधे आठ दे करीप शुरू हो जाएगी ते शाम तक चलेगी. I am Dr. Rahul Guha Biswas, I am the national secretary of this great institution, great society called Anbhai, and I have come here to Amrit sir, to be a part of the annual conclave which happens every year in presence of the senior leadership of National Board of Examination. फिरोधपूर में आए दिन लगातार बढ़ रही वार्दातों के चलते, फिरोधपूर के SSP दीपक हिलोरी ने समाज सेवी संस्थाओं के कारेकरताओं के साथ, फिरोधपूर चावनी के वृद्ध आश्रम रामभाग में एक मिटिंग कर शहर की समस्याओं के बारे में जा फिरोधपूर में बढ़ रही नशा खोरी और लूटपाट की वार्दातों से लोगों के दिलों में डर का माहौल है और लोगों का घरों से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है, तो वहीं SSP लोगों को विश्वास दिला रही हैं कि बुरे अंसरों पर जल्द ही नकेल कसी ज जाएगा, इस दोरान कुछ संस्थाओं के कारेकरताओं ने SSP को मांग पत्र भी दिये, फिरोधपूर से हलचल के लिए मंजीत सिंग की रिपोर्ट मैं हरीश गोईल परधान शिरी रामबाग बरिद सेवाश्रम, आज फिरोधपूर की सभी एंजीोस ने SSP साब से बेंती की थी की शेहर में बहुत ज़्यादा लूट खो, नशा, सनेचिंग बढ़ चुका है, लोगों में देशत का महोल है, आप आकर उनका दुखदर सुन तकलीफी बताई गई, और ये भी बताया गया कि हमारी सुनवाई थाने में पहली बात तो रिपोर्ट नहीं दर्ज होती, रिपोर्ट दर्ज हो जाए तो उसके बाद कारवाई नहीं चलती, तो SSP साब ने ये बहुत आशवाशन दिया है, कि आगे से ये कारवाई, मैं इस कोशिश करेंगे कि ये सब काम ना हो, नशे को भी पूरी तरह रोक लगाएंगे, बहुत बहुत धन्यवाद, पब्लिक से ये भी प्रातना की, कि आप अमें नशा को बेचने वालों के नाम बताईए, हम आपके नाम गुफ्त रखेंगे और उन पर कारवाई करेंगे, आज पुलिस्टेशन केंट के जो एंगियोज है और रामभा कमेटी उसकार हमारी मेटिक भी है, पुलिस वैसे जो केंट थे, मैथा और बेस्वीडी थे, साथ में ट्राफिक के भी इंचार से, जो बेसिक इशू पुलिस रिटेटर डिसकास हुए, अच्छा उपस में जो इचा आरे समाज मंदिर शहीद भगत सिंग नगर में सापताहिक ससंग एवं यजय का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य यजमान प्रदीप शर्मा इवं श्रीमती तानिय शर्मा ने यग्य वेदी पर उपस्थित होकर विशेश आहूतियां प्रदान की, इस अफसर पर यग्य ब्रम्ह आचारे सुशील आरे ने पवित्र पावन वेद मंत्र द्वारा यग्य को संपन करवाया, आरे समाज के प्रसिद भजन गाई का सोनु भार् एश्वर भक्ती के भजन सुना कर मंत्र मुग्द कर दिया, आरे समाज के महामंत्री हर्श लखन पाल ने मंच संचालन किया, आरे समाज के प्रधान रंजीत आरे ने आए हुए सभी यागिक परिवारों का धन्यवाद व्यक्त किया, इस अफसर पर ओम प्रकाश महता, भु दिनी उपाध्याय, जस्विंदर कालिया, बैजनाथ, राजीव शर्मा, वेद प्रकाश भातिया, पवन महाजन, भबलू यादव सहित, आरे समाज के समू सदस्यगण मौझूद रहे। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन सुदेश भगत की रिपोर्ट मौझ तुद राज में, सी ओ तुम ये दोवाण में दोडाते हैं, आर्दू अर्दा रोफी, जब्दा और रोफी, सारा यातमा हो तुमारा, जब इस उतनाई हो, तुश्यों की तवाई हो, रोशन हो तुमारा ये जहाँ तुमारा ये जहाँ श्री देवी ताला मंदिर प्रवंधक कमेटी की ओर से शिरी कृष्ण जानमाश्टमी के उपलक्ष में नंद उस्तव का आयोजन श्री देवी ताला मंदिर के राम हॉल में करवाया गया जिसमें प्रसिद भजन गायक अशोक शर्मा एवं कुमार आशू शर्मा ने श्री कृष्ण की लिलाओं का सुन्दर वर्णन कर उपस्थित भक्तों को जूमने पर विवश कर दिया इस दोरान भव्य दर्बार और अलोकिक श्रिंगार सब के आकर्शन का केंद्र रहा इस मौके पर श्री देवी तालाब मंदिर प्रवंधक कमेटी के माहसचिव राजेश विजन विशेश रूप से उपस्तित होकर माथा टेक कर आशिरवाद प्राप्त किया इस अफसर पर असंख्य भक्त जन मौझूद थे जालंधर से हलचल के लिए कैमरामेन प्रवजोत सिंग की रिपोर्ट बिष्क्र शमोर से प्राप्तerson फिष्कर इसमार प्रिष्कर पर इसफ्कर जन मौझूद बिष्कर दीरि के लिए तरह चान लोन विए भाव मुण रख FOR राम हडी हरी हरी करेष्न हरी कर्ष्ण हरी andar-u-री पर राम च्छिस्ना थे वाल। हरे कि आप हरे क् शीस्न अरुआ, हरे क् शीना मार्स्टेन हरे क् शीस्न कर दो was स्टाइब रिखेर्द्न साइप्स पुझे राम पंचाइती मंदिर आर ए तोप खाना बाजार जालंधर चावनी में शिरी कृष्ण जन्माष्टमी का तियोहार बड़ी धुमधाम से मनाया गया इस संबंध में शिरी कृष्ण जन्माष्टमी समापन समारुखो करवाया गया जिसमें पंडितों ने विधिवत मंत्रों उचारण कर आये हुए यजमानों से जन्माष्टमी समापन समारुखो करवाया और भगवान शिरी कृष्ण की पूजा अर्चना की इस मौके पर विने राणा सहित असंख्य भक्तों ने पहुँच कर शिरी कृष्ण का आशिर्वाद प्राप्त किया और अब अंत में हलचल की गतिविद्यों पर एक बार फिर से नजर डालिएं गुराया के नेशनल हाईवे पर स्थित न्यू मार्किट में एक व्यक्तिकार शब मिलने से फैली संसनी पुलेस जाच में जुटी अम्रित्सर की जगदंबे कॉलोनी में एक नौजवान के घर के बाहर दो युपकों ने चलाई गोलिया नौजवान गोली लगने से हुआ घायल कचे अध्यापक यूनियन की ओड से उन्हें पक्का किये जाने पर शुक्राना हेतू शिरी गुरु ग्रंथ साहिब जी के पाथ के डाले गए भोग वितमंत्री हरपाल चिम्मा ने विशेश तोर परकी शिरकत इसके साथ ही अब तक की गतिविध्या समाप्त होती हैं और ताजा जानकारी के लिए देखते रहे हल चल नमस्कार